बचपन से सुना था कि धरती पर अगर कहीं स्वर्ग है तो वह यहीं कश्मीर में है, और आज आज इसे देख भी लिया।
Hey friends, welcome to the heaven on earth Kashmir. आज हमारा पहला दिन है कश्मीर में और हम सबसे पहले जा रहे हैं gulmarg. Gulmarg आने के लिए आपको अपनी कार से Srinagar से यहाँ तक आना पड़ेगा और यहाँ से पौनी राइड लेके जाना पड़ता है gondola ride तक के। gondola ride जो है वो Asia की सेकंड हाईएस्ट राइड है जो कि gulmarg में है। उसकी टिकट ऑनलाइन बुक होती है, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आप यहाँ आने से पहले ही अपने टिकट बुक कर लें क्योंकि ये बहुत रश रहता है। और यहाँ आने के बाद आपको पौनी के लिए करनी है बार्गेनिंग। तो अभी हम जा रहे हैं और देखते हैं हमको कितने में पौनी मिल पाता है। Then मैं आपको बताती हूँ कि क्या एक अप्रोप्रिएट रेट रहेगा पौनी राइड के लिए।
So these are the ponies जिसकी राइड अभी हम करने वाले हैं। इसके चार्जेस है nine hundred rupees पर पोनी।
सामने ये जो मंदिर दिख रहा है ये यहाँ के सिक्स टूरिस्ट स्पॉट में से एक है। यहाँ पे gulmarg में कुछ छः टूरिस्ट स्पॉट बताए जाते हैं, जिसमें एक है ये मंदिर, सेकंड है ये गोल्फ कोर्स, तीसरा है यहाँ पे एक बना हुआ चिल्ड्रन पार्क, चौथा है राजा जी का महल। और ये महल बिल्कुल वही है जो आपका gondola ride जहाँ पे स्टार्ट होती है, तो वहाँ पे जो वुडन आपको महल बना हुआ दिखेगा वो है। और पांचवा gondola ride और पैनी राइड पौनी राइड, तो ये मिला के टोटल छः चीज़ें होती हैं। तो एक्चुअली में आपको छः का बता के पैकेज दिया जाता है, but you don't need them. ये जो ग्रीन फील्ड्स आपको दिख रहे हैं ये एक्चुअली में एक गोल्फ कोर्स है, वर्ल्ड में सेकंड और Asia का फर्स्ट हाइट पे बसा हुआ ये गोल्फ कोर्स है। आप सच में <laughs> यहाँ होंगे तो मंत्रमुग्ध ही हो जाएंगे। किसको ऐसा गोल्फ अच्छा ना लगेगा जिसमें एक और ग्रीन फील्ड्स है और उसके सामने white view. So how this is our pony ride started, <laughs> I don't know who's more scared, me or this pony, but this is amazing. Look at the view.
The message we got from pony ride is it's absolutely not required. ये बहुत वॉकेबल है, आप इजीली यहाँ चल के आ सकते हैं। एज you can see, इसने हमें यहाँ पे उतारा है पॉनी ने, और ये जो सामने दिख रही है बिल्डिंग, यहीं से gondola ride शुरू होती है। तो I think अभी अभी बहुत इजीली चल के आ सकते हैं, और जितना टाइम हमने बार्गेनिंग और उन सब में वेस्ट किया, it would be better कि हम पैदल ही आ जाते। So there is huge traffic for ticket booking, तो आप अपने टिकट ऑनलाइन बुक करके ही आइए। यहाँ आने के बाद अगर आप टिकट बुकिंग की सोचेंगे तो आपका पूरा स्ट्रगल टिकट लेने में ही निकल जाएगा। और ये वो जगह है जहाँ से gondola ride शुरू होती है। तो देखो बर्फ़ अभी भी है यहाँ पर, ऐसा लग रहा है किसी ने रुई डाल दिया।
सो, ये है वो एंट्रेंस पॉइंट जहाँ से gondola या cable car ride शुरू होती है। आज यहाँ कोई स्पेशल गेस्ट आ रहे थे, इसलिए ऑफलाइन और ऑनलाइन टिकट की बुकिंग बंद है। केवल वो लोग जिन्होंने पहले से बुकिंग की हुई थी अंदर जा सकते हैं। तो चलकर देखते हैं कि कितनी भीड़ है जब बुकिंग बंद है। बुकिंग होने के बावजूद यहाँ उम्मीद से बहुत ज़्यादा भीड़ है। कुछ बीस मिनट वेट करने के बाद हमारा नंबर आ ही गया और हमारी राइड आगे चल पड़ी फेस वन के लिए। The view is really very amazing and relaxing.
So as you can see, अभी यहाँ पे स्नो की अमाउंट बहुत कम है। अब हमारा फर्स्ट फेज़ ख़त्म हो चुका है, हम डायरेक्टली जा रहे हैं सेकंड फेज़ स्टार्ट करने, ताकि हम स्नो में थोड़ा खेल भी सकें। बट व्यू is amazing. हो सकता है बर्फ़ थोड़ी कम हो, लेकिन खूबसूरती बिल्कुल कम नहीं हुई है। तो सेकंड फेज़ के लिए भी लगभग आठ सौ मीटर इतनी लंबी लाइन लगी हुई है। चलो let's move ahead for second stage.
अगर आप यहाँ आते हैं तो ठंड से बचने के लिए कश्मीर का फेमस कहवा पीना ना भूलें।
So frequency of phase two is little bit poor as compared to phase one. So it took almost twenty to twenty-five minutes in the queue, and it will take fifteen minutes कि आपको ride में मिल जाएंगे। Enjoy the life. And how it looks when you reached phase two.
अगर आप यहाँ आए तो आपको ये गाना एक बार तो ज़रूर जहन में आएगा, ये हंसी वादियाँ, ये खुला आसमां, आ गए हम कहाँ।
समर के डेज़ में यहाँ केवल skiing और स्लेजिंग की एक्टिविटी हो रही है, लेकिन विंटर सीज़न में इस स्नो पर मोटर बाइक भी चलती है।
हम अभी समर की सीज़न में है तो आपको स्नो आइस तो नहीं मिलेगी, आइस काफ़ी हार्ड है, तो जो एक्टिविटीज़ होती हैं मुझे नहीं लगता कि उसमें इतना मज़ा आ रहा होगा, क्योंकि लोग भी इसे एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं। तो अभी हम एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं, बस यही टाइम स्पेंड करना पसंद कर रहे हैं।
ये जो लाइन आप देख रहे हैं इसके पीछे ही है लाइन ऑफ कंट्रोल और उसके पीछे है एक काली पहाड़ियाँ जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है। एल ओ सी के बिल्कुल पास होने के कारण यहाँ आर्मी के दो बेस कैंप हैं, पहला ये और दूसरा है इन पहाड़ियों के पीछे। अभी तो कैमरे में शायद नहीं दिख रहा होगा। सोचिए गर्मी में ये हाल है तो विंटर्स में ये कैसे सरवाइव करते होंगे। सफ़ेद चादरों के बीच सुकून के कुछ घंटे बिताने के बाद अब समय आ चुका था वापस जाने का।
So at last some tips for you कि आप यहाँ प्लीज़ थोड़े पहले आएँ, क्योंकि फ़ेज़ टू की क्लोजिंग our gondola की तीन बजे है, तो आपको तीन बजे तक वहाँ पहुँचना भी है। तो अगर आप यहाँ सफिशिएंट टाइम स्पेंड करना चाहते हैं इन activities और इन वादियों के बीच में, तो आप प्लीज़ मेक श्योर पहले आएँ, क्योंकि हम होटल से नौ बजे पहुँचे थे और हमें फ़ेज़ टू पहुँचते पहुँचते ऑलमोस्ट डेढ़ बज चुके थे, जबकि हम सीधा ही फ़ेज़ टू आए हैं। तो आप और पहले होटल से निकलिए। And some more tips is like यहाँ जो लोकल बूट्स होते हैं वो यूज़ करिए। हम भी अपने घर से बूट्स uh, लेके आए थे, but that isn't working here. और must keep on sun glasses, क्योंकि uh, जो वाइट स्नो होती है वो रिफ्लेक्ट बहुत ज़्यादा करती है, तो आंखें खुलेंगी नहीं। So this was some tips. So जब भी आए एंजॉय करें और एक ना एक <laughs> ज़रूर। Thanks watching for this video. Be happy and peace.